तो आज मैं आपको ये वाला डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। आप देख ही सकते हैं कितना छोटा सा प्यारा सा डिज़ाइन है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये देखिए इस तरह से जो मैंने स्क्वायर के बगल में हल्का सा ये लाइन ऊपर किया है, तो यहाँ पे नीडल को निकालेंगे। अब देखिए मेरा ग्राफ यहाँ से यहाँ जा रहा है, तो अब हम यहाँ से आएंगे तो यहाँ पे डाउन में डालेंगे और ठीक अप में इस तरह से निकाल लेंगे। तो अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए राइट में डालना है और लेफ़्ट में इस तरह से निकाल लेना है। यानी कि आपको ध्यान रखना है जैसे जैसे ग्राफ जा रहा है बस वैसे वैसे फिर से यहाँ पे अप में डालेंगे, यानी ऊपर वाले लाइन में डालेंगे और नीचे वाले लाइन में निकाल लेना है। तो अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे, अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ पे इस तरह से अप में डालेंगे और डाउन में हमें बस यहाँ पे इस तरह से डाउन में निकाल लेना है। फिर यहाँ पे हमें अपने नीडल को थ्रेड के नीचे से लेके जाना, तो यहाँ भी सेम इसी तरीके से राइट में डाल के लेफ़्ट में निकालना और नीडल को थ्रेड के नीचे से राइट टू लेफ़्ट। बस आपको ध्यान रखना है कि जैसे जैसे आपका ग्राफ जा रहा है बस आपको वैसे वैसे जाना है। और फिर उसके बाद जब भी दो थ्रेड हो जाए एक ही लाइन में तो हमें ध्यान रखना है लेफ़्ट टू राइट। जैसे इस तरह से ये दो थ्रेड है तो हमें ध्यान रखना है पहले वाले थ्रेड के ऊपर से, फिर नीचे से, फिर ऊपर से। तो फिर अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए अप टू डाउन, पहले वाले थ्रेड के ऊपर से फिर नीचे से, फिर यहाँ से यहाँ आएंगे और फिर यहाँ पे पहले वाले थ्रेड के नीचे से। बस ग्राफ के अकॉर्डिंग जाना है और अप एंड डाउन का ध्यान रखना। तो देखिए इस तरह से मेरा ये दो कॉर्नर बन गया है। तो बस इसी तरह से हमें एक एक करके और दो कॉर्नर बनाएंगे तो ये पहला और दूसरा स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। और फिर इस पॉइंट में अप डाउन अप, फिर से हमें यहाँ आना है और फिर यहाँ भी पहले वाले थ्रेड के ऊपर से फिर नीचे से, फिर हमें यहाँ आना है। थ्रेड के नीचे से, फिर इस वाले पॉइंट में भी इसी तरह से आप अपने अनुसार फ्रेम को घुमाते रहिएगा जैसे आपको इसे करने में इजी हो।
तो बस इसी तरह से हम यहाँ तक कर लेंगे। तो देखिए इसी तरह से मेरा यहाँ फिनिश हो गया। फिर हम यहाँ पे जहाँ पे मैंने स्टार्ट किया था वहाँ पे इस तरह से नीडल को थ्रेड के नीचे से लेके जाएंगे और यहाँ पे इस तरह से डाउन कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसका फिलिंग करते हैं। तो इसके लिए हम क्रॉस के पास, ये जो मेरे पहले वाले डायमंड का क्रॉस है वहाँ पे नीडल को निकाल लेंगे। फिर पहला वाला थ्रेड उठाएंगे, क्रॉस के बीच से नीडल को निकालेंगे। फिर से ये पहला वाला थ्रेड उठाना है, क्रॉस के बीच से नीडल को निकालना है। फिर से हमें पहले वाले थ्रेड को इस तरह से उठाएंगे, क्रॉस के पास आएंगे। तो बस इसी तरह से हमें एक एक करके हर क्रॉस के बीच से नीडल को निकाल लेना है। तो देखिए इस तरह से जैसे जैसे इस तरह से देखिए एक सर्कल सा बनता है। जब हम फिलिंग करते हैं तो ध्यान रखना है कि इसे सर्कल जैसा बनाते हुए फिल करेंगे। फिर यहाँ से यहाँ आएंगे, फिर यहाँ आएंगे। देखिए इस डायमंड में इस तरह से ये तीन क्रॉस है, यानी कि एक एक करके हमें इन क्रॉस के बीच से नीडल को निकाल लेना है। फिर से हमें ये वाला थ्रेड उठाना है, क्रॉस के बीच से नीडल को इस तरह से निकालेंगे। तो ध्यान दीजिए इस तरह से यहाँ पे चार थ्रेड हो गया। तो बस इसी तरह से पहले वाले थ्रेड के नीचे से, फिर ऊपर से, फिर नीचे से, फिर ये वाला थ्रेड उठाएंगे। फिर यहाँ भी इसी तरह से क्रॉस के बीच से नीडल को निकालेंगे, पहला वाला थ्रेड उठाएंगे। फिर नेक्स्ट हमें यहाँ आना है, फिर इसी तरह से यहाँ पे डाउन। जब भी चार थ्रेड हो जाए तो आपको ध्यान रखना है। देखिए इस तरह से सिर्फ आपको पहला वाला थ्रेड उठाना है, दूसरे के ऊपर से, फिर तीसरे के नीचे से। फिर हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से पहला वाला थ्रेड उठाएंगे और क्रॉस के बीच से इस तरह से हमें निकालना है और फिर से इसी तरह से पहले और तीसरे वाले थ्रेड के नीचे से हमें नीडल को निकालना है। अब हम यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए, और अब हमें यहाँ से यहाँ आएंगे तो बस इसी तरह से जैसा कि मैंने ये वाला कॉर्नर बनाया है इसी तरह से हमें इन दोनों कॉर्नर को भी बना लेना। बस क्रॉस के बीच से नीडल को निकालना है, पहला वाला थ्रेड उठाना है और फिर से इस तरह से क्रॉस के बीच से नीडल को निकालेंगे और ये जो पहला वाला थ्रेड है इसे उठा लेंगे। फिर क्रॉस के बीच से नीडल को निकालेंगे, पहला वाला थ्रेड उठाएंगे।
तो बस एक एक करके हमें इसी तरह से हर क्रॉस के बीच से निडल को निकाल लेना है और इसी तरह से हम यहाँ तक बना लें। देखिए इसी तरह से मैंने पूरा फिलिंग कर लिया। अब हम लास्ट में आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए बस क्रॉस के बीच से निडल को निकालेंगे और एक एक करके हमें इन तीनों क्रॉस के बीच से निडल को निकाल लेना है। फिर से हमें यहाँ आना है, क्रॉस के बीच से निकालेंगे, पहला वाला थ्रेड उठाएंगे और इस तरह से फिर से हमें क्रॉस के बीच से निकालेंगे और यहाँ पे इस तरह से चार थ्रेड हो गया। तो बस हमें पहले वाले थ्रेड को उठाएंगे, दूसरे के ऊपर से, तीसरे वाले थ्रेड के नीचे से, फिर यहाँ पे ठीक यहाँ पे इस तरह से नीडल को हमें डाउन करना है। तो देखिए मेरा ये स्वास्तिक जैसा शेप दिखने वाला कच का डिज़ाइन बनकर तैयार है। आप देख ही सकती है कितना खूबसूरत लग रहा है। आप इसे कहीं भी बूटे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।